कि जो ये विहार में सराबंदी मानी मुख्वंची जो लागू किया है उसका बहुत ही नुक्सान आप सब जानते हैं कि जो विहार में अपना संसाधन तो बहुत ही कम है तो जो 15 से 20,000 करोर रुपया आपकारी से आता उनी खत्रों तीन सो से चार सो करोर रुपया आप खर्च करते हैं सराब पकड़ने में इस्थिति क्या है पूरे बिहार में आप सब जानते हैं मुखमंत्री जो कोई पता है कि सब जगह अवैद सराब कर रुबार तो राजस्त् सब्सक्राइब करें बात है कि बहुत सारे लोग इसके चलते जीलों पर बंद है कानून बनाना और उसको लागू करना इतना असान नहीं लिए भी कानून का राष्टा पना है कानून का रष्टास नहीं सराप बंदी हो आपको पूरा का पूरा विहार में जण जाकरन करना पड़ेगा वरसों तक करना पड़ेगा तब धीर धीरे माहल वनेगा अब जो लोग सराव ने नहीं पीते हैं लोग के पास बैठते उठते हैं नहीं पीते हैं लोग इन कानून के जरिये से सराब बंदी जवाब किये हुए न तो मैं एक बार नहीं मैं तो पूरी तरह से फेला और मुकमंत्र जिसको मानने को त्यार नहीं आप नहीं मान रहे हैं तो बिहार का मुक्सान तो ही रहा है आप सूचिए आप नालंदा राजिर जिस इला के महम लोग है आज तक यह कोई फाइव स्टार होटेल है अब जितने भी हमारे इंटरनाशनल टूरिस्ट हैं बनारस बस पर आते हैं बस पर लोट को पर चले जाते हैं अगर यहां विवस्था होती रिसॉर्ट होते इतने इस प्रकार के हो आते हैं और आप जानते हैं तो रोज़गार मिलता है बहुत रोजगार मिलता है लेकिन अब उनका जिद्ध है जिद्ध कोई सपोर्ट कर रहे हैं क्यों इसको बिना मतलब कर एक मुद्धा बनाए हुए इसमें देखिए मैंने पहले भी का यह कमीटी बना लेनी चाहिए सर निहार को राजिस्त का नुक्सान हो रहा है अभी आप हमको मैं बता दूँ मैं सवेरे से नो मज़े से सड़क परूंजी सिर्फ जो नैश्नल हाइवे है